चटपुजा में बनने वाली ठिकुआ की रेसिपी आज मैं आपके लिए ले कर आई हूँ यह बहुत ही खास्ता और बहुत ही ज्यादा क्रंची क्रिस्पी है यह चटपुजा में हर घर में बनता है और इसको प्रशाद के रूप में लोग ग्रहन करते हैं और इसको ठिकुआ तो चलिए आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं तो ठीकुआ बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है दो कप गुड़ यह वजन से देखा जाए तो यह 400 ग्राम गुड़ है इसमें हम डाल देंगे 1.5 कप पानी और अगर आपको जल्दी बनाना हो तो थोड़ा सा करम पानी डाल दीजिए और 10 मिनट में यह रेडी हो जाएगा अगर आपके पास टाइम है तो 30 मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए आधे गंड़े के बाद आप देखेंगे कि गुड़ जो है वह अच्छे से फूल गया है और मेल्ट भी हो गया है यह देखिए अच्छ देख कर देंगे आप ठेकवा बनाने के लिए हमने यहां पर तीन कप आठा ले लिया है गहूं का आठा है यह आप चाहें तो मैदा से भी बना सकते हैं अब इसमें टेस्ट के लिए हमने इहां पर डाल दिया है तीन बड़े चमच कटा हुआ सूखा नारियल साथ में डाल देड़ चम्मच सौफ और एक चम्मच क्रस्ट किया हुआ इलाइची इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और मोयन के लिए डालनेंगे वन थाड़ कप घी ठिकुवा बनाते समय ना तेल का इस्तमाल ना करें अगर तेल डाल कर इसमें बनाएंगे ना तो यह इतना टेस इसको हमें मिला लेना है बहुत अच्छे से पूरे आटा और घी को मिला लेंगे और मुठी बांद कर देखेंगे अगर मुठी अच्छे से बंद रही है तो यह बनाने के लिए और यह ज्यादा अच्छा टेस्ट के लिए डाल देंगे धाय चम्मच चीनी वैसे बिल्कु आप चाहें तो डाल सकते हैं लेकिन चीनी थोड़ा सा डाल देने से थिकुआ बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है तो यह देखे यह आटा जो है वो तयार है अब जो गुड़ का पानी हमने रेडी करकर रखा था वो पानी को डालेंगे और आटा को लगाएंगे थोड़ से भी बना सकते हैं लेकिन मैदा में यह गुड़ का इस्तमाल नहीं होगा आप इसकी जगा पे चीनी डाल कर बना सकते हैं चीनी को चाहे तो आप भोल लें पानी में या तो डायरेक्ट आटा में डालें और बना लें वो उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब यह देखिए आटा हमारा रेडी हो गया है तो इस तरह से हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे जितने बड़े साइज का आपको ठेकवा बनाना है उसी हिसाब से आप इसके पेड़े तैयार कर ले और इतने आटा में हमने सारे पेड़े को तैयार करके रेडी कर लिया ह और यह देखिए हमने साड़े पेड़े को तयार करके रेडी कर लिया है तो चलिए अब हम ठेकवा बनाते हैं तो ठेकवा बनाने के लिए एक इसका मोल्ड होता है एक जिसको बोलते हैं साचा तो इस साचे को लेकर हम ठेकवा बनाएंगे जिसमें यह जो डिजाइन बनाए न तो चारो तरफ से ये अच्छा होगा अगर आप हतेली से डारेक्ट दवाएंगे तो बीच में मोटा हो जाएगा और चारो साइड से पतला हो जाएगा तो जब भी आप ठेकुआ बनाए तो इस तरह से ही बनाए तो अच्छा जादा बनेगा और चारो तरफ से बिल्कुल इक्वेल बनेगा, कहीं से मोटा और पतला नहीं होगा, और ये देखिए हमने ये रेडी कर लिया है, अब आप सोचेंगे कि अगर साचा ना हो तो कैसे बनाएं, तो उसका भी उपाय मैं आपको बता रही हूँ, इस तरह से ले और हातों से इसको अच्छे से दबा कर चारो तरफ से बिल्कुल एक जैसा लेबल कर दें, नहीं तो कहीं से मोटा कहीं से पतला हो जाएगा, अब इस तरह से कोई भी ग्लास ले ले लें, कटोरी ले ले या फिर किसी डब्बे का ढखकन लेकर इस तरह से डिजाइन बना दें, तो बन गया डालडा, जो भी आप लेना चाहते हैं, ले सकते हैं, लेकिन इसको तलते समय घी बहुत ज्यादा गरम अगर होगा न, तो ये ठिकुआ जो है, उपर से पूरा जल जाएगा और अंदर से एक दम कच्चा रह जाएगा, इसलिए एक दम मीडियम तो लो फ्लेम पे इसको फ्र अंदर तक नहीं हो पाएगा, तो चारो तरफ से धीरी धीरे हलके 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 हातों से उलटते पलटते हुए, ये देखिए, बिलकुल गोल्डेन होने तक धीमियाज पे इसको सेक लेना है, और एक बार का हमने निकाल लिया है, और इसी तरह से बाकी के सारे जो ठिकुए हैं उसको बना कर हम रेडी कर लेंगे, लेकिन इसको बनाते समयना एक बात का ध्यान रखें कि एक बार में बहुत सारा अना डालें, अगर डालेंगे तो वो तूट जाएगा, दोस्तो मेरी रेश्पी अगर आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल पर पहली बार हैं, तो भी लाइक और सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री अप कॉस्ट होता है, इसमें कोई चार्ज नहीं लगता, कोई पैसा नहीं लगता, इसमें आपका कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन मुझे थोड़ा बहुत फायदा ह तो ये देखिए, हमने यहां पर सारे ठेकुओं को बना कर रेडी कर लिया है, और इसमें कितने अच्छे से क्रैक्स आये हैं, ये जो ठेकुओं में क्रैक्स दिख रहे हैं, इससे पदा चल रहा है कि ये जो ठेकुओं हमारा, वो कितना क्रंची और क्रिस्पी बना है, आप इसको बना कर इस्टोर भी कर सकते हैं, बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं, और कभी स्नैक्स के रूप में भूक लगे चोटी मोटी तो आप इसको खावी सकते हैं, क्यूंकि इसमें गुड है, आटा है और घी है, तो आप बनाईए, बना कर इंजोई कीजिए, फिर मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई